अंस्ती थी पागलों की तरह, रोती थी जैसे सब लुट गया, सब छुट गया, कब मिलेंगी मुझे मेरे माधव, मेरो तो गिर्दर गोपाल दूसरों न कोई, जाके सिर्पे मोर मुकुट, मेरो तो पति सोई, छान देई कुल की कानी, कहा करेगो कोई, संतन ढिंग बैट बैट, लोक लाज खोई, अस्वन जल सीच सीच, भक्ती बेल वोई, अब तो बेल फैल गई, आनंद फल होई, दासी मीरा लाल गिर्दर तारोग वोई, अब तो प्रभु मुझे अपना लो, अपनी दुलन की तरह, आजाओ वर्दो मेरी मांग में सिंदूर, मीरा बाय ने बादली थे गुंगरू, पग गुंगरू बाद मीरा नाचीरे, लोग कहें मीरा भईरे बावरी, सास कहें कुल नासीरे, पग घुंग रुबांद मीरा नाची रे विश्का प्याला राणा ने भेजा पी गई मीरा हासी रे विश्का प्याला राणा ने भेजा पी गई मीरा हासी रे भवान के प्रेम में जो पागल होते हैं उनके लिए बिश क्या करेगा समाज का अपमान क्या करेगा उनको मां समान की, परवा नहीं रहती, विशपान भी कर जाते हैं, जिसने संसार का विशपान नहीं किया, संसार ने उनको उपर पत्थर फैंके, उनको जैर दिया, उनको मारा, कतल किया, फासी दी, जीसस को फासी मंसूर के हाथ पाउं काटे फासी पलटका दिया सुक्रात को जहर पिला दिया मीरा को जहर पिला दिया बुद्ध भगवान को मारने की चेश्टा की गुरुनाना देव जी के ऊपर भी चट्टान खिसका दी मारने के लिए उन्होंने पनी एक उंगली के इशारे से ऊए छट्टान को रोका शक्तिवान थे कैंकि भगवान के ही जो स्वरूप है वो शक्तिवान जो पवित्र भरम पवित्र रहें वो शक्तिवान हैं पवित्रता में शक्ति होती है जरा मरन मुक्षाय है तो इस जहर सब को पीना पड़ता है और संसार के पास है क्या जहर ही तो है जिसके पास जो होगा वोई तो पिलाएगा अम्रित तो मिलता है महापुर्शों के पास शुद्ध भक्तों के पास संसार के पास कहां मिलेगा संसार के पास मिलेंगी बीडी सिग्रेट शराब गांजा भान तंबाकु मांस मटन बीफ ब्लड जिवा ताश के पत्ते और चम्रे का व्यापाहर यह सब जहर है तो संसार देगा क्या इच्छाद्रेस वो अपने को राजा गोसित करने के लिए बड़ा गोसित करने के लिए वो भगवान के भी सामने तल्वार लेके आ जाएगा रावन राम के सामने आ गया इरिना कश्यपो भी आ गया भगवान को तल्वार लेकर के खड़क लेली आत्मे खड़क निकाल ली जैसे नर्सिंग भगवान प्रगट लिए लिए भगवान के आगे उसकी खड़क क्या करेगी लोगि करेंगी क्या इस विचारे करेंगी क्या संसार वाले इनके पास जहरी तो है तो जहरी फिलाएंगे तो संतों को मारेंगे गाली देंगे जूटे लांचन लगाएंगे काला मुह कर देंगे गदे पे निकाल देंगे बिठागे क्यों संत अमरित पिलाना चाहता है अमरित इनको भाता नहीं जैसे गदे को कोई गी पिलाए और गदा गए कि क्या करते हो मेरी गर्दन को तोड़ रहे हो ऐसा ही हाल है तो पिर गदा दुलत्ती मारेगा नकारेगा अमरित पिने से लेकिन बगवान कहते हैं कि जो मेरे आश्र में रह करके बगवान का आश्र है यह बगवान की शर्ण बगवान की शर्ण तभी मानी गई है जब कोई व्यक्ति बगवान की किसी शुद्ध वक्त के चल्णों में जाके मात अटेके प्रणाम करे गुरू रूप से स्विकार करे तो बगवान की शुद्ध वक्त की शुद्ध मानी जाती है बगवान की शुद्ध डाइरेक्ट नहीं मिलती शास्त्रों में मना किया है बगवान की किसी शुद्ध वक्त की शर्ण में जाने से ही बगवान की शर्ण मिलती है डाइरेक्ट एपर्च नहीं होती इसलिए बगवान स्वेम गुरु बनाने की सिक्षा देते हैं गुरु बनाए कृष्ण बल्राम संदीप निमुनी के आश्रम में गए शिक्षा लेने बेशक उन्होंने चोशत किलाएं प्राप्त करी उनके पास तो कलाओं का बंडार पहले से ही है उनको जरुत नहीं लएँ शिक्षा देने के लिए समाज में चोशत दिन में चोशत किला भगवान ने इस दरदाम पर जब थे प्रगट हुए तो सभी ऐसी लिलाएं की जो सभी नर और देवताओं से और दानवां से ब्रह्मा जी से सबसे एक-एक हाथ उपर थी उससे ज्यादा नहीं वो चाहें तो हज्जारों में उपर कर दें नहीं एक-एक हाथ उपर समझाने के लिए कि मैं भी तुम जैसा ही हूं लिन देखो मैं भी तो गुरु बना रहा हूं चाहे 64 दिन के लिए सही 64 कलाओं के लिए सही राम के भी गुरु थे गुरु भी गती नहीं होती गुरु भी ग्यान नहीं मिलता गुरु भी एंकार कौन काटेगा तुम्हारा कोई कहता है स्रीडी के साहे बाबा मेरे गुरु जी है मैं कहता हूँ तुम अभी 40 वर्ष के हो श्रिडी के साहे बाबा को सो वर्ष से उपर हो गए वो तुम्हारे गुरू का बन गए महाराज अमने गुरू मान रखा है उनको अच्छा चलो ठीक गुरू मान रखा है फिर गुरू जी ने गुरू मान रखा है तो गुरु एक पवित्र भक्त होता है बगवान का तो उसकी पवित्र था तुम्हें भी तो तुम्हारे उपर भी तो उतरनी चाहिए तुम तो शराफ पी रहे हो, मांस खा रहे हो, जूट बोल रहे हो, बेहिमानी कर रहे हो, चोड़ी कर रहे हो, दुनिया को सता रहे हो, तुम कैसे उनके शिष्ष होगे? शिष्ष का धर्म है, क्यों भगवान की शरण में रहे हो, अपने गुरु के इंस्ट्रेक्शन का पालन करें, पवित्रता को अपनाए, गंदगी को साफ करें, धर्म को अपनाए, अधर्म को नश्ट करें, तो लोगों ने ऐसे धार ना कर रखिये, कि हम तो मानते हैं स्रीडी के साहिवावाग, कोई बल्द हम जलाराम बापू को मानते हैं, तो जलाराम बापू तो अभी नहीं है, तो कोई बल्द है, हम जगत गुरू स्री किर्शन जगत गुरू है महाराज, उनकी चरणों में हैं, तो फिरू स्री कृषन भगवाण ने गीता बोली है, अपने शिश्ष के लिए, तो शिश्ष बनो अर्जुन की तरह, तो भगवाण स्री कृषन के इंस्ट्रूंज का प करो उनकी शिक्षा को स्वीकार करो भगवान कह रहे है कि मेरे आश्रह में रहकर के जो ज़रा मरण से छुटकारा पाना चाहता है उसे मेरे आश्रह में रहना चाहिए मेरी शर्म में रहना चाहिए मेरी शर्ण में रह करके मेरा भजन करना चाहिए मेरी सेवा करनी चाहिए मेरा कहा मानना चाहिए मुझसे प्रेम करना चाहिए मेरी चरण स्परस करनी चाहिए मेरी शर्ण में रहना चाहिए मेरे पर डिपेंड रहना चाहिए जो कुछ मांगना है मुझसे मांगे कुछ निवेदन करना है मुझसे करे मावा सरत्ति यतंति है जरा मरण मोक्षाए जरा मरण से मुक्त होने के लिए कि बार बार जनम बार बार मरण इससे मोक्ष प्राप्त करने के लिए छुटकारा पाने के लिए भगाएं स्री कुष्ण कह रहे हैं कि मेरी शर्ण में रह करके यत्न करना चाहिए मेरी सेवन में रखरके ये जरा और मरन से मुक्त होने का प्रयास करना चाहिए यह नि मेरे भजन करनी चाहिए मेरी सेवा करनी चाहिए मेरे नाम जिप करना चाहिए मेरा कीर्टन करना चाहिए ध्यान करना चाहिए आरे कृष्पना जतनी करना grote mawrाक प्रूनorgale कीवतन करना चाहिए नाचना चाहिए यद करोसी यदशनासी यद जुओसी ददासिय यद अपश्यसी कौनते तब कुछ सुमध अरपणं अरे खुंती के नंदन अरजुन जो तू कुछ खाता है करता है देता है तपता है उसम मेरे लिए कर तेरी सारी दिंचरिया मेरे लिए होनी चाहिए मुझे पुरसंद करने क मेरे लिए कर यद करोसी यदशनासी यद जुओसी कुछ आउति देता है स्वा मेरे मेरे लिए कर वासुदेव यग कर लोग देवताओं के मन तो चारन करते हैं आउतियां देते हैं इंद्र देवाए इन्नमा स्वाह और फिर ट्रात्रा करते हैं हमको महल दो गोड़ा दो नौकर दो रानी दो सुख दो सुविदा दो अफसराएं दो सारी अफसराओं के लेके बैठे हमें एक ता अफसरा दो इंद्र है मन तुमारा इस शरीर में हमारा जो मन है यह इंद्र है यह इंद्र के यह चारों तरफ हजार नगन अफसराएं खड़ी होती हैं विचारों में ही सही सपनों में ही सही यह मन में ही सारा संसार समाईत हैं यह मन ही भोगता बनना चाहता है मन ही अच्चा करता है मन ही द्वेश करता है मनिय मनुष्याडान करम बंद मोक्षय यह मनी ही तो है मनुष्यों के अंदर जिससे मनुष्य शब्द बनाए यह मनी ही तो है जो बंदन का कारण है यह चाहे तो जेल में ले जाए बेड़ें में डाल दे यह चाहे तो नरक में ले जाए ये चाहे तो अपसराओं से मिला दे ख्वाबों में ही सही हकीकत में मिला दे और ये चाहे तो परमीश्वर से मिला दे ये मोक्षा कारण भी बन जाता है मन मन ये मनुश्या नाम कर्म बंध मोक्षा ये कर्मों के बंदन में डालता है तो मन से सावदान रहना है मन की गति समझना कि यह कहा कौन से चाल चल रहा है किस मार्क पर जा रहा है तो वत्वाband सरी krishna कहते हैं कि यह मन संसार में भटकेगा तुमारे बश्वार्य नहीं होगा जब तकुम मेरी शड़मे इसको नही लागा दोगे मेरे चर्णों में इसको नहीं लगा दोगे मेरे सेवा में इसको नहीं लगा दोगे मेरे नाम जप में इसको नहीं लगा दोगे मेरे कीर्तन में इसको नहीं लगा दोगे जब तक ये मेरे लिए नाचेगा नहीं ये तुमारे बस में नहीं होगा तो इसको मेरी सेवां में लगा दो यह अपने आप्शान बस में हो जागा और तुम्हारा मित्र बन जागा तुम्हारा कल्यान चाहने वाला बन जागा इमार जरा मरण मोक्षा है तब तुम्हें जरा बुड़ापा और मरण यानि मृत्यू से छुटकारा प्रात कर सकते हो और कोई मार्ण नहीं बतलाया भगवान नहीं होता कोई मार्ण यह बोलते नहीं बोला जरा मरण मोक्षा है मामा सुर्थ्य तंति यह जो मेरी शवर में रह करके जनम मरण से छुटकारा पाने का प्रियत्न करते हैं ते ब्रह्म तद्विदू वो ही ब्रह्म को पहचानते हैं ब्रह्म क्या है भगवान क्या है परमात्मा क्या है आत्मा क्या है ते ब्रह्म तद्विदू परम ब्रह्म क्या है ते ब्रह्म तद्विदू कृच्णम अध्यात्मम कर्म चयक्लम और वो यह जानते हैं मुझ परमेश्वर को, मेरी आत्मा को, मेरी सुप्रीम सौल को, मुझ सुप्रीम ब्राह्मन को, परम ब्राह्मन को, परमात्मा को ते ब्राह्मत अद्विदु कृत्सनम अध्यात्मम वो ही जानते हैं आत्मा के विशे में, वो ही जानते हैं कर्म के ख्षेत्र को, कर्म फिल्ड को, वो ही जानते हैं अध्यात्म के ख्षेत्र को, आत्मा के फिल्ड को, चाखिलम और पूर्ण जो इस्तार है भगवान का उसके बिसे में उनको ही जानकारी है जो मेरी शर्ण में रहके जरामरण से मुक्त होने का प्रियास करते हैं यानि मेरी भक्ति करते हैं जरामरण मोक्षायो मामा सृत्यतंतिये ते ब्रहमत तद्विदु कृस्नम अध्यात्म कर्म चाकिलं अध्यात्म क्या है आपकी आत्मा ही अध्यात्म है यहाँ पर अध्यात्मा को कहा है जो इटर्नल है फुल अब बलीस है आनन्द मई है हमेशा के लिए अध्या जो है आत्मा आत्मा अजर अमर अविनाशी है आनन्द मई है ग्यान मई है आप सब है आत्मदेव आप सुरिय की समान तेजस्वी है लेकिन ये च्छे शक्तरों ने च्छे विकारों ने और बारे खजानों ने घेर करके ये घेर करके बैट गए आपको आपके उपर बादल की तरह चागए काले बादल मन रहा गए अब ये सुरिय तो लुपत हो गया दिखाई नहीं पड़ता और दिखाई पड़ते हैं काले बादल दिखाई पड़ते हैं शरीर कि मैं शरीर हूं मैं ताकतवर हूं मैं रूपवान हूं मेरे शरीर हैं मेरे बच्चे हैं मेरी पत्नी हैं मेरे ये शरीग दिखाई देते हैं। अश्ट्यवक्र महाराज ने जनक्रशी को फटका रहा था। जनक्रशी बड़े-बड़े विद्वानों से ब्राह्मनों से सस्थन्ग करवा रहे थे। अबनी महल में। तर्व की तर्व शास्त्रार्थ चल रहा था बिद्वानों जो स्कोलर्स हैं जिनको जो किताबी कीड़े हैं जिनको शास्त्र का तोता रटन्त का ज्ञान है अनुभव नहीं जब यह सत्संग में अश्टावक्र पदारे ते सारे विद्वान ब्रहमन हस पड़े पंडित पैंडित जिनको पैंडित कोई जिनोंने धन समझाए हस पड़े अश्टावक्र जी को देख करके अश्टावक्र उनका नाम ही अश्टावक्र है उनका शरीर आठ जगे से टेड़ा मेड़ा था उनके पीछे भी शाप लग गया उनकी पिताजी का उनके पिताजी ब्रहमन थे कर्म कांडि ब्रहमन जोतिस विद्यावाले शनी नवग रहके जाप करवाने वाले कर्म कांडि ब्रहमन अश्टावक्र जब पेट में थे मा के पेट में सात्वे मेने में जब बच्चा पहुंसता है तो कोई सिख्षा देने की पज्दिती चली आई है आज भी है कल भी थी जैसे नारद मुनी ने भक्त प्रलाज जब गर्भ में थे कयादु माता के तम नारद मुनी ने उपदेश किये थे कयादु को और वो सारे उपदेश बालक भक्त ने सुन लिये थे अध्यात्म जान भगवत कताई है ठीक वैसे ही ब्राह्मन कहते हैं पिता अश्टावक्र तो बालक है नाम तो यह उनके शरीर में आठ जगे से टेड़े मेड़े हैं इसलिए नाम अश्टावक्र पड़ गया उनके पिता जी नहीं इश्ञाप दे दिया कि तो अश्टावक्र नाम से जाना जाएगा तेरे शरीर में आठ जगे से बाख होंगी टेड़ा मेड़ा होगा तो मेरे एग में बात नहीं सुनता पिता जी वैचारे मेहनत करते थे बच्चे को तयार करते थे कि करमकांडी द्वान बने तो शिक्षा देते थे करमकांड की लिए बालक बड़े चातन में थे इन्होंने सोचा कि जो पिताजी जो सिक्षा मुझे दे रहे है इस सिक्षा ते सो संसार में आदमी फसता है यह तो सबोई इंदर-चंदर को मनाने वाली विद्या है बोग विलाशों को चाहने वाली विद्या एक करमकान करें कि तो अभिद्या है यह तो संसार में फसाती है कि तुम शुनी के जाप करो इंद्र को आउती दो चंद्र को आउती दो वायुदेव को आउती दो और इसे फिर घोडा गाड़ी मांगो दन बैबाव मांगो इस्तरी पुत्र मांगो यह तो संसार में फसाने वाली विद्या है झाँ नाच नाच उनाच ओर श्यक्यां साधित प्रते है अजेया है झाँ पूले